रेल्वे भर्ती बोड के परिक्षात्री बहनों और भाईयों आज नई दिल्ली में भारत के रेल मंत्री सिर्य अस्तुनी वैश्णावजी से मेरी लंबी बात्चित हुई है और उन्होंने आस्वस्त किया है कि एंटीपीसी के परिक्षा के अंदर एक छात्रे एक रिजल्ट किया जयेगा और दुसरा गूरुप डी की दो परिक्षा के स्थान पर एक परिक्षा की जो मांग थी उस पर उन्ने समति प्रकट की है इसे मैं चात्रों से अपील करूंगा कि जो दौ मुख्य मांगें थी कि एक परिक्षा और NTPC के प्रिक्षा में एक छात्र एक रिजल्ट उन दोनों पर उन्हें समती प्रकट की है और जो समीती बन रही है उसकी रिपोर्ट आने के बाद इन दोनों मांगों को किरानवित किया जाएगा साथी साथ मैं पटना के प्लिस प्रसार्शन से अपील करूँगा कि छात्रों और सिक्षकों पर किसी प्रकार की कोई दमनात्मक कारवाई नहीं होनी चाहिए अगर रेल्वे बोर्ड ने समय रहते इस पस्टिकरन दे दिया होता तो साइद ये दुर्भागे पूर्ण इस्थिती पैदा नहीं होई होती और ये कोई अपराद ही नहीं है ये सारे चात्र पढ़ने वाले चात्र हैं जो गलत फर्मी में ये रेल्वे बोर्ड के स्पस्टिकरन नहीं आने के कारण लोग सड़कों पर आ गए और जो कुछ दुर्भागे पूर्ण घटना घटी है तो ऐसे चातरों के खिलाव किसी प्राकार की कारवाई नहीं होनी चाहिए आपके साथ खड़ी है आपके साथ बिलकुल अन्याय नहीं होने देंगे हम लोग पर भरोसा रखिए और किसी के बाकावे में ना आएं जो लोग बंद का बाकी का आवाहन कर रहे हैं उनको विफल कर दीए और हमनों पर भरोसा रखिए आपकी मांगों को मनवाएंगे और वेश्णवजी ने अपनी दोनों मांगों पर अपनी समती प्रकट की है जो समय रहते तिरानमित होगी तो धन्यवाद मित्रों बानौर भा